मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर हमारे साथ मौजूद हैं। आपने कहा कि जिस गाड़ी में सपा का झंडा उस गाड़ी में बैठा गुंडा।
और इस किला जिसको तथाकथित किला समाजवादी पार्टी पार्टी कहती है, उसको ध्वस्त करने का निर्णय Mainpuri की जनता ने ले लिया है। इस बार कमल खिलेगा, भगवा लहर।
कहते अगर इस बार नहीं तो फिर कभी नहीं, इस बार भेद के रहेंगे किला।
भारतीय जनता पार्टी फिर कभी जीतेगी भी नहीं, कभी सत्ता में नहीं आती।
कि आपके ऊपर परिवारवाद का आरोप लग रहा है।
मैं समझती हूँ हम जनता के बीच वोट मांगने जाते हैं और जनता चुनती है और मैं समझती हूँ लोग इस बात का आकलन करते हैं कि उनको अपना सांसद किसको बनाना है। जिस पे भरोसा होगा लोगों का उसी को वो सांसद चुनेगी।
चुनाव 2024 का महासंग्राम जारी है। लगातार जहां BJP Uttar Pradesh में 80 में 80 की बात कर रही है, तो वहीं गठबंधन का कहना है कि इस बार जैसे 2014 में स्वागत हुआ था वैसे ही यहां से जनता विदाई कर देगी भाजपा की। और इस समय की Uttar Pradesh की सबसे हॉट सीट बनी Mainpuri में हम आ चुके हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ से Mainpuri 27 किलोमीटर है। हम Mainpuri के अंदर जाएंगे, लोगों से बातचीत करेंगे और समझेंगे कि इस बार Mainpuri की जनता का क्या मूड है। बता दें कि 28 साल से समाजवादी पार्टी का गढ़ रही Mainpuri इस बार इस किले को भेदने का काम BJP कर पाएगी या नहीं, यादव लैंड में भाजपा का कमल खिलेगा या नहीं खिलेगा। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि इस बार BJP ने यहां से मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर को उतारा है और उनके सामने है मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी dimple यादव, जिनको उपचुनावों में भारी मतों से इस Mainpuri की जनता ने विजयी बनाया था। देखते हैं इस बार क्या होगा। अंदर जाएंगे, Mainpuri की जनता से बातचीत करेंगे और बातचीत होगी यहाँ के प्रत्याशियों से। और इस समय हम Mainpuri की धड़कन सैफई में मौजूद हैं, जिसे अगर हम यादव लैंड कहें या समाजवादी पार्टी का गढ़ तो गलत नहीं होगा। हमारे पीछे जनमानस है जो कि इस समय समाजवादी विचारधारा का है और इस बार जो प्रत्याशी हैं dimple यादव, जिनके सामने है भाजपा से मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर, और ये सब समाजवादी पार्टी के समर्थक हैं। इनसे जानेंगे क्योंकि इस बार BJP कह रही है कि जो समाजवादी का समर्थक था वो इस बार हमारे पाले में है। क्यों चाचा, आप हम यहीं के रहने वाले हैं?
हाँ, यहीं के हैं, सैफई के हैं।
ये बताइए, कब से समाजवादी पार्टी को वोट कर रहे हैं?
मैं जब से जन्म लियो तब से, बाप पूजा बाप बेटे पर, पर, पर करने बहुत पुराने।
अच्छा, ये बताइए, कोई खास वजह?
जब से मुलायम सिंह नेता भाई तब से दे रहे हम लोग।
तब से मुलायम सिंह यादव नेता।
हाँ, यादव से।
देखिए, मुलायम सिंह यादव की अपनी एक विचारधारा थी और लोगों का उनसे लगाव था और वो लोगों से, सैफई के लोगों से, Mainpuri के लोगों से बहुत लगाव रखते थे। लेकिन जब अखिलेश यादव ने मोर्चा संभाला तो कहीं ना कहीं थोड़ा कटाव हुआ, तो उससे आप लोग बिखरे नहीं?
नहीं, यहाँ से बिल्कुल कटाव नहीं हुआ, हमेशा उन्हीं के पक्ष में नब्बे परसेंट मतदान हुआ है। यहाँ जसवंत नगर विधानसभा में हमेशा से नब्बे परसेंट मतदान उन्हीं के पक्ष में होता रहा और होता रहेगा।
ये बताइए, जयवीर सिंह ठाकुर और BJP कहती है कि दो जातियों में यादवों को बांट दिया गया है, एक के लिए तो खूब काम हुए, दूसरे को यूं ही छोड़ दिया गया।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। जो है समाजवादी विचारधारा को अगर आप नोट करेंगे शुरू से लेकर आज, आज तक जितनी भी आ, आ, पार्टियां हैं वो कास्ट बेस पर सब वो करती हैं। समाजवादी पिछड़े, दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक सबको लेके चलने की विचारधारा है। अगर आप मुलायम सिंह को देखेंगे तो उन्होंने शुरू से लेके जो पिछड़ा तबका था, अगर आप कहीं भी परिप्रेक्ष्य पे देखेंगे ये लोग बहुत पिछड़े आबादी से आए हुए लोग हैं, किसान हैं, इनको लेके चल साधने का काम किया और इनकी आवाज़ को एक संसद तक पहुंचाने का काम किया था।
ठीक है, देखिए, ये विपक्ष ये भी कह रहा है कि डिंपल यादव को जो जीत उपचुनावों में मिली थी वो कहीं ना कहीं बहुत इमोशनल जीत थी, जो कि मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद जीत मिली थी। तो क्या इस बार डिंपल यादव को वो जीत नहीं मिल पाई?
मिलेगी, डबल मिलेगी।
डिंपल यादव को क्यों समर्थन दे रहे हैं?
dimple यादव सांसद है Mainpuri की।
नहीं, तो इस बार BJP कहती है कि हम अपराधों से आपको मुक्त करेंगे और समाजवादी पार्टी अपराधियों की पार्टी।
नहीं, अपराधियों की नहीं है, BJP अपराधियों की पार्टी है।
BJP अपराधियों की पार्टी है।
पार्टी है, समाजवादी पार्टी अपराधियों की नहीं है।
अच्छा, ये बताइए कि जैसा कि हम जानते हैं कि 28 सालों से यहाँ समाजवादी पार्टी लगातार चुनाव लड़ती आ रही, विकास कितना हुआ है?
BJP पार्टी विकास तो कुछ नहीं हुआ है।
नहीं, समाजवादी पार्टी यहाँ से है तो
समाजवादी पार्टी को विकास दिखाई दे रहा हो, हर जगह दिखाई दे रहा हो। और और जो जयवीर सिंह ठाकुर लड़ रहे हैं, इलेक्शन इलेक्शन लड़ रहे हैं, बहुत बहुत कह रहे सपा जीतेगी यहाँ से। खुद नहीं, वो जो कह रहे सपा जीतेगी यहाँ से।
अच्छा, वो कहते हैं कि हम जीतेंगे। अच्छा,
वो अपने मुंह से कह रहे हैं, बार बार कह रहे, हमेशा कह रहे।
कहते हैं कि उन्होंने, देखिए इस बार ये भी आरोप लगा है कि यादवों को इस बार दरकिनार कर दिया है कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी ने। अखिलेश यादव अपनी छवि सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए अपने ही परिवार के लोगों को सिर्फ टिकट दी, उसके अलावा नहीं दी गई।
ऐसा तो कुछ नहीं है। इटावा से जितेंद्र दोहरे जी को टिकट दिया, सब
बिल्कुल झूठ कह रहे हैं यादव सब टोटल है समाजवादी के साथ।
ये बताइए कि कितने वोटों से, जैसा अभी हम सुन के आए रैली में, कितने वोटों से जिताने वाले हैं?
चार लाख। चार लाख। चार लाख।
देश में कोई जनता मोदी को वोट न दे।
क्यों क्यों?
किसान मरवाती है, किसान मरवा दिया कि नहीं मरवा दिया? अकेले बैठे दिल्ली में, किसान नहीं जा सकता दिल्ली में। हरियाणा मारा गया किसान, और जवान की नौकरी कर दी चार साल और, और, और वहाँ आतंकवादियों से भिड़ाए और रोज मरवाता है, मरवाता नहीं। ये जनता ये सोचती नहीं क्या किसान मरवाता और मिलिट्री मरवाता है, तो अब है देश में क्या? अकेले पूंजीपति रहेंगे।
देखिए देखिए एक चीज BJP कह रही है कि हमने रामपुर को भेदा, हमने इटावा भेदा और इस बार Mainpuri की बारी है।
कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं। करने में और अंतर है। वो ये कहते हैं कि 400 के पार, लेकिन अंकल जी ने कहा था 80 के अंदर, 80 के अंदर बेरोजगारी की समस्या है सबसे बड़ा मुद्दा। युवाओं को कोई रोजगार नहीं, सब पेपर लीक, जितना भी सारा अंबानी अडानी ग्रुप को दे दिया गया, पूरा रेलवे जब मन आता है तो नोटबंदी, जब मन आता है पूरे भारत में ट्रेनें बंद। क्या पूरा हक उन्हीं का है? भाई हम भी एक इस देश के नागरिक हैं, हमें भी संविधान, हम भी ग्रेजुएट हैं। ये नहीं कि आ, कितने भी देश के नेता युवा पढ़े लिखे हैं। आप ये
देखिए कहते हैं कि ये कहा जा रहा है कि ये जो समाजवादी पार्टी है या जिस गठबंधन में इस बार चुनाव लड़ा जा रहा है वो गठबंधन नहीं, ठगबंधन है।
ये गठबंधन है, ये गठबंधन नहीं, ये गठबंधन लगभग यूपी में पैंसठ प्लस सीट जीतेगा। और इन जयवीर सिंह की बात बताएं, ये 2012 में करेले विधानसभा से चौरासी हज़ार वोट से हार के गए थे और इनका बेटा सिरसंज विधानसभा से अस्सी हज़ार से हारा था। और 2014 में ये फर्रुखाबाद से बीएसपी,
अब कितना विधायक भी नहीं जीत पे, विधायक भी नहीं जीत पे, सदर विधायक Mainpuri
2014 में बसपा से तो ये टिकट लड़े थे लोकसभा के, वहाँ से आ रहे 2 लाख से। और, और अब इन, इन डिंपल भाभी लगभग यहाँ से Mainpuri से 4 लाख वोट से जीतेंगे। और नवाज
देखिए एक आरोप और लग रहा है कि डिंपल भाभी को अगर यहाँ से चुनाव लड़ाया गया तो फिर वो Mainpuri आएंगी नहीं।
वो Mainpuri की ही है, Mainpuri की बहू है, उनका घर है, आएंगी क्यों नहीं? ये तो BJP की चाल है।
और मोदी जी कहाँ ढूंढेंगे हम लोग, मोदी जी
अच्छा ये चाल
अब बताइए, अब ये कोई आपका प्रश्न भी ठीक नहीं रहा।
कहाँ ढूंढेंगे?
अब कहिए मोदी जी कभी आएंगे ही नहीं प्रधानमंत्री।
नहीं, उनका कहना है कि सांसद वो लखनऊ बड़े परिवार की हैं तो इसलिए यहाँ
ऐसा बस इनसे सिंपल महिला कोई तुम्हें दिखाई दी ना, कहीं सिंदूर होगा ना बिंदी होगी, बिल्कुल साधारण महिला से आप ऐसी बात कर रही।
और जिनके बाली बच्चे ने उनको क्या दर्द लगेगा?
बिल्कुल वो
अच्छा, तो मतलब परिवार का विकास बहुत जरूरी है।
परिवार होना इसलिए जरूरी है, परिवार से रौनक है।
परिवार नहीं, अच्छा परिवार नहीं होगा तो आगे वंश कहाँ चलेगा?
अब जिसके कोई औलाद नहीं है वो क्या बोलेगा?
इस बार ये भी है कि शिवपाल यादव ने खुद भी कहा कि ज्यादा बार वो Mainpuri आ नहीं पाएंगे क्योंकि उन्होंने अपने बेटे को लड़ाना है।
वो उन्हें पूरा एहसास हो चुका है कि Mainpuri संसदीय क्षेत्र में पहले का रिकॉर्ड जनता अपने आप तोड़ने जा रही है, जिसमें कोई आवश्यकता नहीं है किसी करने की।
तो पूरा पूरा कॉन्फिडेंस है आप लोगों को। तो देखिए जब जनता को कॉन्फिडेंस होता है तो कहीं ना कहीं रिजल्ट भी वैसे आते हैं, परिणाम भी वैसे आते हैं। तो ये तो देखिए हम सैफई में हैं और सैफई को हम अगर समाजवादी पार्टी का गढ़ कहें तो गलत नहीं होगा। हम किसी और जगह भी चलते हैं जहां पर मिश्रित आबादी होगी, वहां पर जानेंगे कि मोदी जो अपनी गारंटी दे रहे हैं उसका कितना असर Mainpuri के अंदर होगा।
एक मिनट, मोदी ने अपनी बीवी को गारंटी नहीं दे पाई। सुनिए सुनिए सुनिए, दस हजार करोड़ अजीत पवार, अजीत पवार पे तीन दिन पहले आरोप लगाया, दस हजार करोड़ का भ्रष्टाचार किया है ना, और तीसरे दिन अजीत पवार को शामिल कर लिया। भ्रष्टाचार कहाँ गया? बंगाल से शुभेंदु, है ना।
ठीक है, तो कुल मिलाकर इनका आरोप है कि BJP में जो आता है वो वॉशिंग मशीन में धुल करके आता है। किसी अन्य जगह चलेंगे जहां मिश्रित आबादी होगी, लोगों से जानेंगे इस बार जयवीर सिंह ठाकुर कितनी बड़ी टक्कर डिंपल यादव को दे रहे हैं और बसपा प्रत्याशी से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इस बार बसपा ने भी बहुत सोशल इंजीनियरिंग करते हुए अपने प्रत्याशी को उतारा है, कहीं वो प्रत्याशी यादवों का वोट बंटवारा न कर दे जिसका नुकसान समाजवादी पार्टी को हो जाए।
और आज ABC News की टीम Mainpuri पहुंची। लोकसभा चुनाव 2024 में Uttar Pradesh की ये हाई प्रोफाइल सीट में आती है, जहां पर BJP से मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर चुनावी मैदान में है, तो उनके सामने पूर्व मुख्यमंत्री और मुलायम सिंह यादव की बहू डिंपल यादव चुनावी मैदान में है। जब हम जनता के बीच पहुंचे तो दोनों ही पार्टियों के अपने अपने समर्थक अपने अपने पार्टी के प्रतिनिधियों को जिताने की कवायद में लगे हुए हैं। हमने आज यहाँ पर जयवीर सिंह ठाकुर से बातचीत की, जिन्होंने कहा कि इस बार ये जो किला समाजवादी पार्टी का है इसको हम ढहा के रहेंगे। वहीं जब हमने बात शिवपाल सिंह यादव और डिंपल यादव से की तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि BJP इस बार यहाँ पे कतई हमें हरा नहीं पाएगी। जनता ने मूड बना लिया है कि जनता हमें पांच लाख वोटों से विजयी बनाएगी।
कि जसवंत नगर में आपने कहा है कि भरपूर वोट मिलेगा, बहुत विश्वास है जसवंत नगर के लोगों पर आप।
नहीं, हमेशा जसवंत नगर ने बड़ी जीत कराई।
इस बार कितने से जीत होने वाली है, आप कितने से आश्वस्त हैं?
देखिए, जनता ने अभी बोल ही दिया है, यहाँ के लोगों ने बोल दिया है चार लाख से ऊपर। जसवंत नगर में बोला था पाँच लाख से ऊपर, तो बड़ी जीत तो होना ही है।
भाजपा कहती है अगर इस बार नहीं तो फिर कभी नहीं, इस बार भेद के रहेंगे किला।
तो भारतीय जनता पार्टी फिर कभी जीतेगी भी नहीं, कभी सत्ता में नहीं आएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
मैडम मैडम मैडम।
पर आपने कहा कि ये 2014 में जो आए थे, अखिलेश जी ने कहा वो इस बार 2024 में चले जाएंगे।
कहा होगा, बिल्कुल मुझे पता नहीं उन्होंने कहा है, तो ये हो, ये हो सकता है कहा हो। और मैं समझती हूँ कि इस बार जनता तैयार है भाजपा को हटाने के लिए।
देखिए, आपके ऊपर परिवारवाद का आरोप लग रहा है।
मैं समझती हूँ हम जनता के बीच वोट मांगने जाते हैं और जनता चुनती है, और मैं समझती हूँ लोग इस बात का आकलन करते हैं कि उनको अपना सांसद किसको बनाना है, जिस पे भरोसा होगा लोगों का उसी को वो सांसद चुनेंगी। तो मैं समझती हूँ ये बात आप लोगों पे छोड़ दें, और जो आपका काम है जो है कि लोगों को सुविधाएं देना, जो नौकरियां देना, जो किसानों को राहत और रियायत देना, उसी के साथ महिला को सुरक्षा देना, इसी के साथ पोषण आहार देना बच्चों को, तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिस पे अगर ये अपना, अ, केंद्र करेंगे इन बातों को तो ये समझ पाएंगे कि ये पूरी तरह फेल है।
जयवीर सिंह ठाकुर कहते हैं यादवों को आपने दो भाग में बांट दिया है।
मैं समझती हूँ ये इनकी भेदभाव की राजनीति का ही हिस्सा है जो इस प्यार इस तरह की बयानबाजी हो रही है।
Thank you so much, thank you so much. तो हमारे साथ dimple yadav जुड़ी हुई थी, जिन्होंने कहा कि भेदभाव की राजनीति का काम करना BJP का नहीं है, हमारा है, हमारा नहीं है, ये काम BJP का है। और उन्होंने कहा कि परिवारवाद का जो मुद्दा है वो अब बासा हो चुका है, अब इनको दोबारा नए मुद्दे निकालने पड़ेंगे। इस बार Mainpuri की जनता दिल खोलकर हमें वोट करेगी। देखिए हमारे साथ गुलशन देव शाह के जुड़े हैं, जो कि बसपा से पहले प्रत्याशी चुने गए थे, उनकी टिकट काट दी गई, उसके बाद उन्होंने अखिलेश यादव की मौजूदगी में समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर ली और आज वो dimple yadav को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर आए थे। देखिए बसपा से आपकी टिकट कटी और उसके बाद आप समाजवादी पार्टी में आ गए, कितना समर्थन दे रहे हैं समाजवादी पार्टी को, दिल से दे रहे हैं?
देखिए ऐसा है, पहले से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज देश की स्थिति बनी हुई है कि संविधान को कैसे बचाया जाए। परम पूजनीय बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो संविधान दिया, सबको हक और अधिकार दिया और सबको शिक्षा एक समान और सबको जिस अनुपात में जो लोग रहते हैं उसको इस अनुपात में उसको हिस्सेदारी मिलनी चाहिए। उसी हिस्सेदारी में मैं भी बहुजन समाज पार्टी से टिकट हुआ और टिकट जिस दिन नामांकन करना था उसी दिन टिकट मेरा काटा गया। चूँकि लोकसभा Mainpuri में साख समाज का जो वोटर है वो दूसरे नंबर पर आता है और इसके अलावा कोई किसी अदर पार्टी से कोई भी साख समाज का प्रत्याशी भी नहीं था। ये कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की साजिश रही, इसीलिए हमारा टिकट कटा। साख समाज पर बहुत बड़ा
ठीक है, अगर आपकी टिकट ना कटती तो आप डिंपल भाभी के सामने खड़े होते, कितना टक्कर चुनाव उन पे देते उनको?
वो जनता तय करती।
मतलब आपको फुल कॉन्फिडेंस है तो देखिए अभी यहाँ पर मंच पर इन्होंने बड़ी हुंकार भरी कि डिंपल भाभी को आपको जिताना है, लेकिन इनको अपने ऊपर भी पूर्ण विश्वास है था कि अगर इनको टिकट, इनकी टिकट ना काटी जाती तो एक अच्छी टक्कर दे सकते थे।
जी।
और शाक्य समाज से अनुरोध किया है कि वो समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी, गठबंधन प्रत्याशी dimple yadav को यहाँ से विजयी बनाए। तो Mainpuri में इस समय महासंग्राम है, लगातार सियासत तेज है। जहां BJP 80 का लक्ष्य लेकर चल रही है, वहीं पर गठबंधन का कहना है कि इस बार जो 2014 में यूपी में आए थे उनको यहां से 2024 में रवानगी दे देंगे। लेकिन देखने वाला वक्त ये वक्त बताएगा कि ये रवानगी किसकी होती है और जीत किसकी होती है, कौन बनता है इस बार प्रधानमंत्री। इस समय म-, मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर हमारे साथ मौजूद हैं। आपने कहा कि जिस गाड़ी में सपा का झंडा उस गाड़ी में बैठा गुंडा, यहाँ की जनता आपको कितना जन समर्थन दे रही है?
जबरदस्त आपको देखिए जन सैलाब, और इस किला जिसको तथाकथित किला समाजवादी पार्टी पार्टी कहती है, उसको ध्वस्त करने का निर्णय Mainpuri की जनता ने ले लिया है। इस बार कमल खिलेगा, भगवा लहराएगा।
आपने कहा इस बार नहीं तो फिर कभी नहीं।
पक्का नारा है Mainpuri की जनता का, अभी नहीं तो कभी नहीं।
आप आपकी पार्टी आरोप लगाती है कि परिवारवाद करती है सपा, और कन्नौज में तेज प्रताप यादव को उतार दिया, इस पर क्या कहें?
देखिए, मुझे लगता है जो पीडीए को बार बार कमले चिल्लाते थे अखिलेश जी, परिवार डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ सैफई बन के रह गया है। जो हम कहते थे, आज एक और वो प्रामाणिक तथ्य कन्नौज से साबित हो गया है। न ये किसी समाज के हैं, न किसी बिरादरी के हैं। अपनी बिरादरी को भी दो में बांटा, घोसी और कमरिया में। न घोसी पहले कहते थे हमारे लिए कुछ नहीं है, फिर कमरिया ने कहा हमारे लिए कुछ नहीं है, परिवार के अलावा किसी के लिए कुछ है नहीं। इनके पास है तो सिर्फ परिवार के लिए और बाकी अपराधियों के लिए, गुंडों के लिए, बाकी किसी के लिए कुछ नहीं।
लेकिन उपचुनावों में डिंपल यादव ने भारी मतों से विजय की, कैसे उस किले को, जैसा आपने भी कहा कि 28 साल के किले को कैसे भेदेंगे?
डिंपल जी जीती थी माननीय मुलायम सिंह के निधन के फलस्वरूप प्राप्त श्रद्धांजलि और सहानुभूति की नाव पर बैठ गई। आज श्रद्धांजलि सहानुभूति नहीं है, आज डिंपल जी को जनता जवाब मांग रही है कि डिंपल जी आपने डेढ़ साल में क्या किया, कितने कार्यकर्ताओं के सुख दुख में आप आई, आपने कितनी भारत सरकार और प्रदेश सरकार की योजनाओं को ला करके क्षेत्र में विकास के काम कराए, आपकी निधि का कहाँ इस्तेमाल हुआ, आप कितने लोगों के बीच में आकर के उनके साथ काम की, इसका जवाब मांग रहे हैं और इसका कोई जवाब उनके पास नहीं है।
देखिए, अगर जन, जनता आपको समर्थन देती है और विजयी बनाती है तो सबसे पहला काम Mainpuri के लिए क्या होगा?
Mainpuri का समग्र विकास, डेवलपमेंट जो हमेशा करते रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तुम्हारे साथ मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर जुड़े हुए थे। उन्होंने कहा कि अगर हम जीतते हैं तो सबसे पहला काम यहाँ का विकास होगा, यहाँ की सड़कें होंगी और जिस तरीके से अपराधी लगातार हावी रहते थे समाजवादी पार्टी की सरकार में, हम उस अपराध से Mainpuri को मुक्त कराएंगे। उन्होंने कहा कि अब Mainpuri की तस्वीर बदलेगी और एक नारा दिया है कि अब की बार नहीं तो फिर कभी नहीं, यानी कि ये जो है ये भाजपा के लिए अंतिम अ, मौका है। Mainpuri बता दें कि 28 साल से यहाँ पर समाजवादी पार्टी यानी कि सपा परिवार का ही ये गढ़ रहा है। देखना होगा कि 7 मई Mainpuri किसके खाते में जाती है। और आपको बता दें कि इस समय Mainpuri के स्टेशन रोड पर मौजूद हैं और कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि इस बार Mainpuri का क्या मूड है। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
क्या नाम है आपका?
प्रदीप मिश्रा।
ये बताइए, इस बार Mainpuri की हवा किस ओर चल रही है?
Mainpuri की हवा जो है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ चल रही है, कमल के फूल की तरफ। और यहाँ से जो लोकसभा प्रत्याशी हैं जयवीर सिंह, उनके प्रति रुख है यहाँ का।
अच्छा, ये बताइए, 28 साल से यहाँ पर समाजवादी पार्टी है और चाहे वो 2014 हो चाहे वो 2019 हो, दोनों में ही मोदी की जबरदस्त लहर देखी गई और उस लहर में बहुत सारे किले जो है वो ढह गए, लेकिन Mainpuri एक ऐसा किला रहा जिसको ढहाने का काम अभी तक भा-, भारतीय जनता पार्टी नहीं कर पाई है। क्या 28 साल के बाद ऐसा हो पाएगा इस बार?
सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत जो अट्ठाईस साल का आप इतिहास बता रही हैं, इस बार सौ प्रतिशत अट्ठाईस मिनट में अट्ठाईस साल का इतिहास दोहराया नहीं जाएगा, ये गारंटी है।
देखिए, आपने बड़ा जोरदार वाह कहा है, लेकिन अभी हम कुछ और जगहों पर भी गए थे, लोगों से बातचीत करी थी और लोगों ने कहा कि ना यहाँ पे यादवों ने कभी धोखा दिया है और ना कभी धोखा देंगे, और इस बार फिर से डिंपल भाभी को ही विजय करें।
हैं? BJP जीती है, जीती है हंड्रेड परसेंट।
BJP जीतेगी, अच्छा, क्यों? मतलब इत-, क्योंकि देखिए 28 साल में रिकॉर्ड नहीं टूटा, इस बार ऐसा क्या होगा जो रिकॉर्ड टूट जाए?
टूटी टूटी है।
टूट जाए।
हाँ।
ठीक है, ये बताइए कि बिल्कुल आपके पास आएंगे, 80 की 80 लोकसभा सीटों की जो बात BJP कह रही है उसमें Mainpuri में तो स्थिति कहीं ना कहीं अभी बहुत मजबूत तो नहीं है, क्योंकि जयवीर सिंह ठाकुर खुद कहीं ना कहीं आश्वस्त हैं कि अगर इस बार नहीं हुआ तो फिर कभी हो नहीं पाएगा,
हाँ, ये बिल्कुल सही है। राष्ट्रवाद और परिवारवाद के बीच में लड़ाई चल रही है। एक जगह फैमिली फर्स्ट है और एक जगह नेशन फर्स्ट है। हम लोग राष्ट्रभक्त लोग हैं और अभी तक कोई किला ढहाने वाला सही आया नहीं। अब की बार घोसी कमरियाबाद में ही पार्टी जीतेगी। शिव प्रसाद यादव जो बसपा प्रत्याशी हैं, जो एमएलए रहे हैं भरथना से और सैफई परिवार के विरोध का प्रतीक हैं, उनके साथ यादव बटेगा तब हम जीतेंगे।
तब आप जीतेंगे। देखिए, अगर पिछले चुनावों की चर्चा हम कर ले तो कहीं आप लोग पिछ-, पहले भी मोदी को ही सपोर्ट करते थे या सपा की तरफ थे?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर इस लोकसभा चुनाव में इस बार Uttar Pradesh सरकार के यशस्वी कद्दावर कैबिनेट मंत्री के रूप में ठाकुर जयवीर सिंह को उतारा है। अभी आप बताएंगे अट्ठाईस साल से, देखिए चुनाव के जो पिछला समीकरण जो बना था चुनाव का, यहाँ जो परसीमन है वो परसीमन भी थोड़ा विपरीत है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में, क्योंकि जो समाजवादी पार्टी का, जिसको गढ़ कहते हैं आप लोग, मैं तो नहीं मानता, लेकिन मीडिया की देन है, मीडिया उसको गढ़ कहती है। गढ़ होता हमेशा बदमाशों का, और जहां बदमाश इकट्ठे होंगे वहां गढ़ होगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता पूरी मुस्तैदी के साथ इस बार, चूंकि माननीय Uttar Pradesh के योगी आदित्यनाथ जो मुख्यमंत्री हैं, हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री, उन्होंने कहा कि 80 में से 80, तो 80 में ही Mainpuri आती है। और आप निश्चिंत रहिए इस बात के लिए और निश्चित मान के चलिए कि 80 की 80 सीट भाजपा जीतेगी। वो उसका विषय बता दे क्यों जीतेगी, क्योंकि Uttar Pradesh की जो लोकप्रिय सरकार है, अपनी 7 वर्ष के कार्यकाल में, योगी जी का प्रथम कार्यकाल कैसा रहा आप सबसे किसी छुपा नहीं, 2 साल का ये कार्यकाल कैसा है किसी छुपा नहीं, बड़े बड़े माफिया मिट्टी में जमींदोज हो गए। और जो law and order है, 7 वर्ष के अंदर देश के इतने बड़े राज्य होने के बावजूद भी जो law and order Uttar Pradesh में वो देश के किसी राज्य में नहीं है। Law and order के दम पर के हम लोग विकास के दम पर पे जो हमारा प्रत्याशी है, 2 वर्ष से यहाँ पर Uttar Pradesh सरकार में कैबिनेट मंत्री है, और कैबिनेट मंत्री में वो भी ऐसा मंत्री जिसने धरातल पे जो विकास कार्य है वो आप चलिए, आप Mainpuri किसी रोड से आइएगा तो आपको दिखाई पड़ेगा कि विकास हुआ है।
देखिए, अगर विकास की बात कहें तो समाजवादी पार्टी कहती है कि हम हमेशा से यहाँ रहे और विकास की धारा बहाने का काम हमने यहाँ किया। यहाँ से लेकर सैफई तक का वो दावा करती है कि हमने विकास किया।
मैं बताता हूँ।
आपसे जानना चाहूंगी, देखिए अभी dimple yadav की चुनावी सभा थी, उन्होंने कहा कि जो सरकार है ये सिर्फ लोगों को ठगने का काम कर रही है, इसीलिए जो 2014 में आए थे, जो क्योंकि Uttar Pradesh की जनता ने गले लगाया तो 2024 में चले जाएंगे। और खुद ही जयवीर ठाकुर भी कह रहे हैं कि अगर अब की बार ऐसा नहीं हो पाया तो सपा के इस गढ़ को हिलाने की हिम्मत किसी में नहीं।
अभी आपने एक बात कही विकास की, उन्होंने विकास के बारे में बात की है, तो हाँ उन्होंने विकास किया था, गुंडों का किया था, माफियाओं का किया था, ये अराजकता का किया था, ये सब आपने देखा होगा, सुना होगा। एक समय था सैफई में रंगारंग कार्यक्रम चल रहा था, उसी रात में साठ सत्तर वाहन इकट्ठे कल्होर पे वहाँ पे लूटपाट हुई थी, नंगा नाच हुआ था, ये सभी को मालूम है, सभी जानते हैं। इसके अलावा उनके कार्यकाल में एक पल्सर और चला करती थी, पल्सर अब बिल्कुल गायब है। कानवाई चलती थी, कानवाई कहीं नहीं लगती है। पहले बसों में घिरोर से जब हम आगरा से आते थे तो जैसे घिरोर पे आ गई बस, वहाँ पे जब तक चार पांच बसें एकत्रित नहीं हो जाती थी, उसमें पुलिस वाले जब तक नहीं बैठ जाते थे तब तक बस आगे नहीं बढ़ती थी। खर्रा की पुलिया पे आके फिर ट्रांसफ़र होता था, इधर पुलिस लेके Mainpuri तक आती थी, तब सुरक्षित आ पाते थे। अब आप देखिए किसी भी रोड पे चले जाएं, कहीं ना कानवाई की ज़रूरत है, कहीं कुछ, सबसे मुख्य तो सुरक्षा ही होती है। ऊपर चाहे राष्ट्र की बात हो चाहे यूपी की बात हो, सभी जगह सुरक्षा बिल्कुल मुस्तैद चल रही है, कहीं कोई लूटपाट नहीं, कहीं कोई घटनाएं नहीं। पहले आपने देखा होगा राष्ट्र के मामले में देखें, आ, लोग आ, पाकिस्तान आ, अपने सैनिकों के सिर काट ले जाते थे। अब कहीं कुछ भी कुछ होता है तो एयर स्ट्राइक होती है, वहाँ जाके आतंकवादियों को।
लेकिन अगर आप सुरक्षा की बात कर रहे हैं तो इस समय समाजवादी पार्टी जो मुद्दा यहाँ पर उठा रही है वो अग्निवीर को लेकर के भी उठा रही है। युवा भी मौजूद हैं कुछ, उनसे जानना चाहूंगी जो अग्निवीर योजना जिसको सपा समाजवादी पार्टी बताती है कि ये जबरदस्ती की योजना है जो कि थोपने की कोशिश की गई है और रोजगार ना देना पड़े इसलिए पेपर लीक हो जाता।
मैम पेपर तो लीक हो जाते हैं, उनके लीक पेपर में फर्जी नौकरियां मिल जाती थी। और एक समय ऐसा आ गया था कि पूरा प्रदेश कहने लगा था कि यूपी पुलिस का नाम बदलकर यादव पुलिस रख देना चाहिए। तो और रही बात अग्निवीर की, तो देश के हर नागरिक को इसराइल और कई डेवलप्ड कंट्री के आधार पर हर नागरिक को हथियार चलाना, आत्मरक्षा और परिस्थिति आने पर अपने और अपने गांव और अपने समाज और अपने जिले और अपने नगर की रक्षा कर सकें, तो अग्निवीर उसका एक क्रम है। और नौकरियां जितनी सेना में पहले थी उससे बढ़ा के ही दी जाएंगी। ऐसा नहीं है कि सेना में जितने भी लोग उसमें तैनात हैं उनकी संख्या कम कर दी जाएगी, तो उतने रोजगार तो मिलने हैं और उससे ज़्यादा ही मिलने हैं। एक मैं आपने बहुत अच्छी बात कही कि यादव गद्दारी नहीं करता, पहले करता था, पहले करता था, लेकिन अब नहीं करेगा ऐसा।
आप यादव हैं,
हाँ मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, मैं यादव नहीं हूँ अब, लेकिन मेरे कई मित्र यादव हैं, उनसे मेरी बात होती है। अब यादव गद्दारी नहीं करेगा क्योंकि यादव अब उतना अनपढ़, गवार और बेवकूफ़ नहीं रहा। वो पढ़ लिख गया, समझ गया कि हकीकत में हमारा किसके साथ देश और अपने राष्ट्र का और अपने समाज का विकास है। अब यादव क्या करेगा? यादव अपने आप को यदुवंशी बोलते हैं और BJP राम मंदिर के बाद सीधे सीधे मथुरा के लिए उन्होंने अपने घोषणा पत्रों में और अपने कई भाषणों में BJP के नेताओं ने कहने लगा कि हम राधा राधा करेंगे और भगवान कृष्ण का मंदिर को उसकी प्रमुख भूमि बनाएंगे। तो अब इंसान बड़ा या भगवान बड़ा? तो यादव जानता है कि ये प्राइवेट लिमिटेड जो फैमिली प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाई थी उस कंपनी को बंद करने का समय आ गया है और देश, राष्ट्र और नेशन फर्स्ट की भूमिका के साथ हमें आगे जाना है।
ठीक है, यहाँ जाना चाहूंगी, काफी लोग खड़े, क्या कोई यहाँ यादव जाति से है? कोई यहाँ पर यादव के, यहाँ पर इस बार एक ये भी बात ये भी बात बोली जा रही है कि शाक्य यहाँ पर नाराज है इस बार, तो आपसे जानना चाहूंगी क्या शाक्य नाराज है?
ऐसा कुछ नहीं।
क्योंकि सबसे ज्यादा अगर वोटरों की बात की जाए तो यादवों के बाद शाक्य है, राजपूत है।
देखिए, सबसे ज़्यादा वोटरों की जैसा कि चर्चा है कि पूरे लोग जो लोकसभा के अंदर है वो यादव वोट है, दूसरे नंबर पर शाक्य आता है, ऐसा पत्र उसमें जो पेपर और उसमें जो निकलता है। तीसरे पोजीशन पर आता है क्षत्रिय वोटर। आपने कहा कि शाक्य नाराज है, ये आपको सिर्फ भ्रमित करने वाला काम किया गया है। शाक्य कहाँ नाराज है? प्रेम सिंह शाक्य हमारे Uttar Pradesh एक्सपेर्ट के चेयरमैन है जो Mainpuri के मूल निवासी हैं। इससे पहले चुनाव रघुराज सिंह शाक्य लड़े तो उनकी पत्नी को अभी भी राज्य शिक्षा चयन आयोग में उनका जो है सिलेक्शन हुआ है। राज्य कहाँ नाराज है? दो पद हमने राज्य मंत्री के दर्जा के पद हमारी सरकार ने दिए हैं और सारा शाक्य समाज का लीडरशिप, चाहे वो प्रेम सिंह शाक्य हो, रघुराज शाक्य हो, डॉक्टर वीरेंद्र शाक्य हो, ये हमारे लीडरशिप है यहाँ की पूरी मुस्तैदी के साथ रात दिन एक किए हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को जिताने के लिए। दूसरा, अभी आपने एक सवाल भैया से किया था कि डेवलपमेंट का। समाजवादी पार्टी ने विकास कराया। समाजवादी पार्टी ने तो अभी एक संस्था और चलाई है, पीडीए। पीडीए का मतलब उन्होंने जो एक पब्लिक को दर्शाया था कि हम जो है पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक, पीडीए चलाया। लेकिन मैं उसकी आपको पूरी फॉर्म परफॉर्म बताता हूँ, उनकी परफॉर्म क्या है पीडीए की। वो तो उन्होंने एक राज्य पब्लिक को, लेकिन वो है पब्लिक डेवलपमेंट ऑफ अथॉरिटी। आप देखिए पूरे Uttar Pradesh के अंदर यादव जाति की बात करते हैं, पूरे Uttar Pradesh में 80 सीटें हैं लोकसभा की, तिरसठ सीटें इनको मिली, सत्रह सीटें कांग्रेस को चली गई। तिरसठ सीटों में पूरे Uttar Pradesh में कोई यादव का सिंगल यादव नहीं है जिसको एक कहीं पूरी लोकसभा सीट से लड़ाया जाता। उन्होंने पांच यादवों को टिकट दिया, पांच में स्वयं dimple yadav Mainpuri, Shivpal यादव के पुत्र बदायूं, उनके राष्ट्रीय महासचिव रामगोपाल यादव के पुत्र अक्षय फिरोजाबाद, उनके भाई एक
बिल्कुल, ये सारी बातें हमें पता है कि किन किन लोग, किन ये सारा चीजें चल रही हैं।
नहीं नहीं आप इसको चलाइए ना, इसको चलाइए आप।
आप जब टिकट सामने आई तो सबको मीडिया के थ्रू ही पता चला कि कहाँ से। ये बताइए कि जो एक बात की जा रही है कि यहाँ पर यादवों को दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है, आ, हम मुसलमानों की भी बात करेंगे, जो जिस तरीके से यहाँ पर बात चल रही है कि यादवों को जो है वो डिवाइड कर दिया गया है कि एक का तो विकास हुआ है और दूसरे का विकास नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप जब यादवों के बीच में जाते हैं, क्योंकि आप लोग मिश्रित आबादी में रहते हैं, तो इस बार उनका क्या मूड है कि वो जो 28 साल से जो ट्रेंड चला आ रहा है वो चलता रहेगा या इस बार वो ट्रेंड ब्रेक होगा?
देखिए, जहाँ तक आपने यादवों के विकास की बात की है तो ये बिल्कुल सत्य कहा है आपने। यादव भी दो प्रकार से बटे हुए, घोसी और कबरिया। इसमें एक पक्ष का तो विकास हुआ है, दूसरे पक्ष के विकास से बिल्कुल अनदेखा किया गया है। और यही सबसे बड़ा रीजन है कि ये दूसरा पक्ष जो है उसके साथ साथ हमें दोनों ही पक्षों का, माननीय जयवीर सिंह जी को दोनों ही पक्षों का समर्थन मिल रहा है।
ये बताइए, जसवंत नगर जो सीट है वो शिवपाल सिंह का गढ़ है और शिवपाल सिंह उस पर बहुत भरोसा भी करते हैं। शिवपाल सिंह ने भी अपनी जनसभा में कहा भी कि अब मैं Mainpuri तो नहीं आ पाऊंगा, मेरे लिए समय, मेरे पास समय नहीं क्योंकि मुझे और भी देखना है, लेकिन मुझे विश्वास है कि मैं यहाँ आऊँ या ना आऊँ, आप यहाँ पे बहू को जिता देंगे। तो जसवंत नगर सीट से कितना खतरा है जयवीर सिंह ठाकुर?
कोई भी खतरा नहीं है, हमें तो भारतीय जनता पार्टी का जो वोट है वो तो मिलेगा ही मिलेगा। और जो अभी हमने जल्दी में बहुत बड़ा एक काम किया जिसको पूरा विश्व देख रहा है, वो काम है कि प्रभु राम जो 500 वर्ष से बाहर बैठे हुए थे उनको मंदिर बनवाया, और जो मंदिर बनवाया उसमें अहम भूमिका है जयवीर सिंह जी की भी, क्योंकि ये पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री हैं, इनका भी नाम वहाँ अयोध्या में लिखा होगा, तो इस चीज़ का भी एक पब्लिक का हमको वोट मिलेगा।
ठीक है, ये बताइए कि आप इस बार किसके समर्थन में हैं?
हम भाजपा के समर्थन में हैं।
भाजपा के समर्थन में है, तो ये समर्थन का, क्योंकि यहाँ पर जब हम बात करते थे तो सिर्फ समाजवादी पार्टी की बात होती थी, BJP की बात नहीं होती थी, और पिछले दो चुनावों में भी बात नहीं हुई। इस बार यहाँ से ये उम्मीद लगाई जा रही है कि जैसे रामपुर, इटावा जैसी जगहों पर जो रूल ब्रेक किया है BJP ने, यहाँ पर भी होगा। प्रमुख मुद्दे क्या हैं इस बार BJP को वोट देने के?
प्रमुख मुद्दे जो हैं उन्होंने सही काम किए हैं और सनातन धर्म जो है हम लोगों का वो उजागर हुआ है।
ठीक है, आप क्या कहना चाहेंगे इस पूरे?
BJP जो कर रही है देश हित में काम कर रही है और हमारे माननीय जयवीर सिंह जी यहाँ से बहुत अच्छे वोटों से जीतेंगे। आपने बात की थी कि गढ़ है शिवपाल जी का, अखिलेश जी का गढ़ भी कभी कन्नौज किया जाता था तो उन्होंने टिकट वापस ले ली, ठीक है। गढ़ कभी रावण का भी हुआ करता था तो वहाँ राम हनुमान जी ने आग लगा दी थी। तो गढ़ किसी का नहीं, ये लोकतंत्र है, यहाँ पे जनता चुनती है, गढ़ किसी का नहीं है। हम लोग जयवीर सिंह को बहुत अच्छे वोटों से जीत दिलाएंगे।
देखिए, जनता का कहना है कि यहाँ से इस बार बदलाव की जो धारा है वो बहेगी और जिस तरीके से कन्नौज, रामपुर, इटावा जैसी सीटों पर जो समाजवादी पार्टी का कोर गढ़ कहा जाता था, वहां पर उस किले को भेदने का काम BJP ने किया और इस बार मोदी की जो लहर चल रही है उसमें ये Mainpuri भी बह चलेगी और यहाँ से प्रत्याशी जयवीर सिंह ठाकुर जो कि मंत्री भी हैं Uttar Pradesh सरकार में, उनको विजय दिलाई जाएगी। और जो इस बार राम मंदिर का मुद्दा है जो BJP अपनी हर रैली पर उठा रही है राम का नाम लेकर, और जब बात राम की पूरी हो चुकी है तो उन्होंने कहा जब हमने काशी में भी काम कर दिया है और हमने अयोध्या में भी काम कर दिया है, अब बारी मथुरा की है। तो ये जो एक तीर छोड़ा है BJP ने, ये जनता के दिल पर कितना जाके लगेगा ये तो आपको परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा। तो आज Mainpuri में पूरे दिन हमने जनता के बीच जाकर बात की, कहीं पर समाजवादी पार्टी का जो कोर वोटर है वो अपनी बात पर अड़ा हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं Mainpuri में जो एक बदलाव की धारा है वो भी हमें लोगों के बीच में दिखाई पड़ रही है। लोगों का कहना है कि अब हमें अपराध मुक्त Mainpuri चाहिए जो समाजवादी पार्टी में हमें नहीं मिल पाया है। देखिए जो चरण है वो बहुत ही जल्दी आने वाला है, यहाँ के वोटरों का नंबर आने वाला है, मतदान के लिए वो तैयार हैं और एक बदलाव चाहते हैं। किस पे ये बाजी होगी, यहाँ से कौन सांसद बनेगा, ये वक्त तय करेगा। मिली जुली अगर हम आज की पूरी बातचीत की बात करें तो सबसे ज्यादा लोगों ने कहा कि यहाँ से dimple यादव जीतेंगे, लेकिन ये मोदी का वोट है, ये BJP का वोट है, कई बार साइलेंट पढ़ के भी तख्त पलट कर देता है। लेकिन Mainpuri में क्या होगा ये आने वाला वक्त तय करेगा। जो अब परिणाम आएंगे तो सारी सीटों की जो तस्वीर है वो साफ हो जाएगी। आज Mainpuri में हमने पूरा दिन बिताया और dimple यादव से बातचीत की, हमने शिवपाल सिंह यादव से बातचीत की और प्रत्याशी BJP के जयवीर सिंह ठाकुर से भी बातचीत की। उन्होंने कहा सबने अपनी अपनी राग अलापी, लेकिन अब जनता साइलेंट वोटर बनके किसका बेड़ा पार करेगी ये वक्त तय करेगा। कैमरा पर्सन बीरेन्द्र सिंह के साथ सौम्या मिश्रा, Mainpuri.
मंत्री जयवीर सिंह ठाकुर हमारे साथ मौजूद हैं। आपने कहा कि जिस गाड़ी में सपा का झंडा उस गाड़ी में बैठा गुंडा।
और इस किला जिसको तथाकथित किला समाजवादी पार्टी पार्टी कहती है, उसको ध्वस्त करने का निर्णय Mainpuri की जनता ने ले लिया है। इस बार कमल खिलेगा, भगवा लहर।
कहती है अगर इस बार नहीं तो फिर कभी नहीं, इस बार भेद के रहेंगे किला।
भारतीय जनता पार्टी फिर कभी जीतेगी भी नहीं, कभी सत्ता में नहीं आती।
कि आपके ऊपर परिवारवाद का आरोप लग रहा है।
मैं समझती हूँ हम जनता के बीच वोट मांगने जाते हैं और जनता चुनती है, और मैं समझती हूँ लोग इस बात का आकलन करते हैं कि उनको अपना सांसद किसको बनाना है। जिस पे भरोसा होगा लोगों का, उसी को वो सांसद चुनेगी।